पिछले क्वेश्चंस को भी हम लोगों ने जब सॉल्व किया था तो हमने बताया था कि जब दो zeros हो तो उससे हम लोगों को एक इक्वेशन गेट करने की ज़रूरत होती है। जैसे सॉल्यूशन करते हैं हम लोग, जैसे two zeros are root three and minus root three, तो हमें पता है कि अल्फ़ा माइनस, ठीक है, जो आपके पास zeros है, एंड दूसरा क्या बोलते हैं हम लोग, अल्फ़ा माइनस माइनस थ्री, ठीक है। एंड इन केस आप अल्फ़ा को अभी क्या ले लो, एक्स ले लो, ठीक है, x minus root three by x plus root three, ठीक है। तो ये किस फार्मूला पे, ए माइनस बी और ए प्लस बी के फार्मूले पे, तो ये क्या हो जाएगा, x square minus three. Clear है यहाँ तक, है ना। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो a a a square that mean x पर स्क्वायर और root three root three का root root three into root three that mean three, आपका आ जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस थ्री। यहाँ तक आप लोगों के लिए क्लियर है। अब हम क्या करते हैं, एक्स स्क्वायर माइनस थ्री से डिवाइड कर देते हैं, x x to the power four plus x cube minus twenty three x square minus three x plus sixty. Clear है। अब हम लोग इसको डिवाइड करने का ट्राई करते हैं। ट्राई क्या आपको पहले ही बताए हैं, हो ही जाएगा। X to the x four x square that mean यहाँ पे एक्स स्क्वायर आएगा, यहाँ पे लिख देंगे हम लोग एक्स स्क्वायर। अब इसी एक्स स्क्वायर से हम सबको मल्टीप्लाई कर देंगे, x square x square x to the power four minus से कैंसिल, फिर क्या है एक्स स्क्वायर और थ्री, that mean ये एक्स स्क्वायर का टर्म यहाँ पे है और क्या है थ्री है, माइनस कर दिए, साइन अपोजिट कर देते हैं प्लस। क्लियर है यहाँ तक। अब हम लोग अपना इरेज कर लेते हैं इसको, क्योंकि इसका काम ख़त्म हो गया और इसका भी काम ख़त्म हो गया। अब हम लोग के पास जो टर्म है उसको ले लेंगे। यहाँ पे क्या है एक्स क्यूब, अब इसको सॉल्व करने पे क्या आता है, माइनस प्लस माइनस हो जाएगा, साइन माइनस करेगा क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी थ्री बड़ा है, यहाँ पे क्या हो जाएगा ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, ठीक है, यहाँ पे एक्स क्यूब नहीं, यहाँ पे एक्स स्क्वायर होगा। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। अब क्या है यहाँ पे एक्स क्यूब, तो x cube by x square that mean simply x आ जाएगा, और हम एक्स से क्या करेंगे इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो यहाँ पे एक्स क्यूब माइनस कैंसिल, यहाँ पे माइनस थ्री एक्स, तो ये थ्री एक्स यहाँ पे आएगा, ये वाला यहाँ उतरा, और यहाँ पे भी क्या हो गया माइनस थ्री एक्स, क्योंकि एक्स और थ्री, थ्री एक्स है प्लस कैंसिल। जिसको नहीं समझ में आ रहा है वो first day second day third day fourth day day का क्लास आप लोग जाके देखिए, इसी प्लेलिस्ट में आपको सब मिलेगा। ट्वेंटी एक्स स्क्वायर, ये क्या है सिक्सटी आपके पास बचा, प्लस सिक्सटी कर लेते हैं हम लोग। यहाँ पे क्या है सेम एज इट इज़। अब हम लोग इसको इरेज कर देते हैं, क्योंकि मैंने ये शॉर्टकट तरीका आप लोग को बताया है कि जब जब भी सॉल्व करना हो, आप उतना मल्टीप्लाई करना नहीं चाहते हैं तो आप यहाँ पे लिख के कर सकते हैं। वैसे वैलिड तो नहीं है लेकिन हाँ कर, सॉल्व करने के लिए ठीक है, कर सकते हैं। Minus twenty x square by X square, that mean x square x square cancel, क्या बचा ट्वेंटी। देखो यहाँ पे क्या था जी, यहाँ पे प्लस एक्स, अब यहाँ पे क्या आएगा माइनस ट्वेंटी, तो यहाँ पे माइनस ट्वेंटी से आप मल्टीप्लाई कीजिए, minus twenty x square and twenty three जा सिक्सटी, लेकिन साइन क्या होगा माइनस माइनस प्लस, तो माइनस प्लस ये ये कैंसिल, ये क्या हो गया जीरो। क्लियर है? तो आपके पास क्या इक्वेशन आया, x square plus x minus twenty. तो अब आपको एक्स स्प्लिटिंग टर्म से करना है। स्प्लिटिंग टर्म आपको पता है यहाँ ट्वेंटी है, तो ट्वेंटी का सबसे अच्छा क्या हो सकता है, फोर एंड फाइव, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, फोर माइनस फाइव ये भी हो जाएगा। अभी मैं आपको बता रहा हूँ करके, देखिए four x five x minus four x that mean simply x and five four जा ट्वेंटी। क्लियर है? तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, plus five x minus four x minus twenty. Clear है? एंड एक्स कॉमन ले लेंगे तो एक्स प्लस फाइव, यहाँ पे माइनस फोर यदि कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा एक्स, यहाँ पे माइनस कॉमन ले ले तो प्लस एक्स प्लस फाइव, तो क्या हो जाएगा एक्स माइनस फोर और दूसरा हो जाएगा एक्स प्लस फाइव। तो एक बार हो जाएगा x equal to four and एक बार क्या हो जाएगा and x equal to minus five. तो जो दो zeros आपका बच रहा था एक्स्ट्रा वो क्या होगा, एक्स एक हो जाएगा फोर और एक हो जाएगा फाइव, तो ये दोनों हो जाएगा आपका आंसर। बस यही था आपका क्वेश्चन नंबर सेवनटीन।